हेलो दोस्तों, कैसे हो? I hope सब ठीक होंगे। आज का वीडियो bathroom Toilet ki Deep Cleaning का है। मेरा तो रूटीन चल रहा है ना, हर रोज़ वीडियो मतलब Vlog अपलोड करती हूँ, तो फिर जो डेली करती हूँ वही बताती हूँ। पर आज मैं पूरी तरह से deep cleaning बताऊँगी, जो जो मैं यूज़ करती हूँ। देखिए, मैं वाइट कैट थोड़े से पानी में मिक्स करके ही डालती हूँ, डायरेक्ट नहीं डालती हूँ। डायरेक्ट डालने से क्या होता है, पूरे फर्शियों पे वाइट वाइट दाग गिर जाते हैं और बहुत घर भर कर स्मेल भी होती है। और इस तरह से डालने से है ना, स्टेन पूरा निकल जाता है और मतलब पूरा क्लीन क्लीन हो जाता है। और आप क्या यूज़ करते हैं ये सब वाइट और ब्लैक फर्शियों पर का निकालने के लिए, मुझे बताना, क्योंकि ये वाइट कैट की स्मेल है ना काफ़ी तेज़ होती है, नाक को कपड़ा लगाना पड़ता है। अल्लाह ने तो दो ही हाथें दिए हैं ना, तीसरा हाथ देता तो सही रहता। और फिर अगर मैं मास्क लगा भी लूँ ना तो मेरा दम घुटता है। और मैं ये पूरी जब दीवारें धोना होता है तभी हाथ में ग्लव्स डालती हूँ, नहीं तो काम चला लेती हूँ जो हाथ में काता होता है उसी से। अगर मैं इधर की दीवार धोऊंगी ना तो फिर आपको दिखेगा नहीं, फिर मुझे कैमरा बदलना पड़ेगा। और bathroom भी तो थोड़ी सी छोटी ही है ना, तो चलिए मैं अपोज़ की दीवार ही धोकर आपको बताती हूँ। देखिए, मैं ये है ना, क्या बोलते हैं, कौन सा साबुन है, हाँ surf Excel sabun है ये। इसकी जगह कोई दूसरा साबुन यूज़ करेंगे ना, इतना ज़्यादा क्लीन नहीं होता है, ये काफ़ी वाइट वाइट चमका देता है। पहले मैं रिन भी वापरती थी तो रिन से मुझे उतनी सेटिस्फैक्शन नहीं मिलती थी, तो फिर ये surf Excel काफ़ी अच्छा लगता है मुझे। एक साबुन इस जग में ही रहता है, लगभग तीन या चार बार bathroom धुलती है मेरी, मतलब दो महीने साबुन चला जाता है। और मैंने कल के वीडियो में पसीने की बदबू के बारे में बात की थी ना, दवाई भी बताई थी थर्टी पोटेंसी, टू हंड्रेड पोटेंसी के बारे में, तो मैंने वो भी यूट्यूब से देखकर ही यूज़ की थी। मेरे बड़े लड़के को भी यूज़ की थी, अब छोटे लड़के को दूसरा ट्रिप यूज़ कर रही हूँ। डॉक्टर कीर्ति विक्रम बोलकर यूट्यूब चैनल है उनका, उन उनसे देखकर मैंने ये यूज़ की थी दवाई। उनका कहना है कि इससे थोड़ी सी एलर्जी होती है, अगर सूट हो जाए तो बहुत अच्छा होता है। वैसे मैं लेती हूँ घर में, मेरा भाई, मेरी बहन और मेरे हस्बैंड को भी दिया है और मेरे बच्चों को भी देती हूँ। थर्टी पोटेंसी भी ली है मैंने और टू हंड्रेड पोटेंसी में भी ली है। मुझे ऐसा कोई एलर्जी नहीं दिखी है। और मैं थोड़ा सा पानी में मिक्स करके लेती हूँ, डायरेक्ट टंग पर नहीं लेती हूँ। तो आप भी एक बार ट्राई कर सकते हैं अगर लगे कि आपको एलर्जी हो रही है। अगर आपको इसके बारे में पूरा डिटेल जानना है तो डॉक्टर कीर्ति विक्रम का वीडियो आप देख सकते हैं, सल्फ़र बोलकर।
तो आप उससे पूरा डिटेल ले सकते हैं, लेकिन सच में काफ़ी ज़्यादा असर है। मेरे बड़े लड़के की तो पूरी स्मेल कम ही हो गई है। अब छोटा लड़का है ना, थोड़ा सा क्या साफ़ नहाते भी नहीं है ना बच्चे, और बच्चों के मूड पर भी स्मेल आती है। बच्चे अगर गुस्सा हैं तो अलग स्मेल मारते हैं, बच्चे अगर खुश हैं तो अलग करते हैं। तो उन सब का ध्यान रखते हुए भी हम थोड़ा सा ये करेंगे। और मैं वैसे बच्चों को साफ़ सफाई का ख़याल भी रखवाती हूँ और महीने में एक आधा बार मैं खुद पीठ वगैरह रगड़ के नहला भी देती हूँ। ये जो मेरी bathroom की विंडो है ना, उसको एक लकड़ी को कपड़ा बांध के साफ़ करना पड़ता है। बहुत झंझट वाला काम है। मैं छः महीने को एक बार ऐसे ही करती हूँ। बाकी इधर उधर का सब काम कर लेती हूँ। पीछे जो साबुन रखा है ना, वो रैक मैंने नहीं निकाला है, क्योंकि पिछली बार ही धोया था मैंने, लेकिन कैमरा करना भूल गई थी, अभी इसीलिए उसको निकाला नहीं है। देखिए साबुन यूज़ किए हैं, साबुन का रैपर वहीं छोड़े हैं। चार का बैच है तो ऊपर से निकाल लिए हैं, बाकी के वो तीन वहीं रखे हैं। ऐसे ही करते हैं, मतलब हर चीज़ यहीं फेंक देते हैं, मुझे ही उठाना पड़ता। शायद हर हाउस वाइफ की यही कहानी है। देखिए ये जो मैं साबुनदानी धो रही हूँ ना, इसमें बारीक बारीक दो दो होल है और एक होल बंद हो गया था शायद, इसलिए साबुन भीग कर नरम हो गया था। मैंने थोड़ा सा कैंची का मुंह डालकर उसके होल पूरे खोल लिए। अब मैं साबुन ऐसे आड़े आड़े रख रही हूँ क्योंकि हवा लगकर पूरा सूख जाए। और मेरी कमर तो जवाब दे गई, काफ़ी ज़्यादा काम होता है। लगभग इतना सारा करने में मुझे डेढ़ घंटा लग जाता है। मैं इसी के साथ जग बकेट सभी धो लेती हूँ। और मेरे यहाँ का पानी बहुत ज़्यादा खारा है, इस वजह से हर चीज़ पर आपको वाइट वाइट दाग मिलेंगे। चलिए सब हो गया, मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया। अब थोड़ा सा निरमा, मतलब जो भी मैं डिटर्जेंट यूज़ करती हूँ, मतलब कैसे हो गया है हर चीज़ को सब लोग <laughs> निरमा ही बोलते हैं, ज़्यादातर जो कॉमन लेडीज़ होते हैं वो, बाकी वाले सर्फ एक्सेल एरियल नाम भी लेते होंगे। ये मेरा शायद एरियल ही है। ये थोड़ा सा डाल कर अच्छे से ब्रश करके इधर उधर, और ये मेरे नीचे के फर्शियों पर है ना बारीक बारीक रेगियाँ हैं, शायद पैर फिसलना नहीं बोलकर, पर उसमें साबुन और हम जो हेयर डाई करते हैं वो मेहंदी अटक जाती है, तो काफ़ी ताकत लगाकर धोना पड़ता है। पर धोने के बाद bathroom साफ़ होती है, घर अच्छा लगता है। वैसे ये थर्सडे का वीडियो है और थर्सडे को मैक्सिमम सफाई पूरी मैं ही करती हूँ, इधर से लेकर उधर तक। थर्सडे मतलब मेरा पूरा थकाने वाला दिन होता है और पूरी तरफ से पानी डालकर फैला। ये देखिए ये क्लीन हो गई मेरी bathroom, चमचमा चमचमक रही है ना। वैसे दो या तीन दिन ही रहती है क्योंकि Yusuf और पादरी साहब है ना इधर उधर पानी बहुत उड़ाते हैं। यूसुफ तो अभी खेलता है, मैं उसे मना भी नहीं करती हूँ क्योंकि अब वो भी हॉस्टल चला जाएगा तो हम दो ही रहेंगे, फिर मैं क्या चीज़ें साफ़ करूँगी बोलकर मैं उसे बहुत सी चीज़ें अवॉइड भी करती हूँ। जैसे ही उसकी टेंथ की एग्ज़ाम हो जाएगी ना, फिर उसको हर चीज़ बताऊँगी मैं कि साबुन नीचे नहीं रखना चाहिए, इधर उधर पानी नहीं उड़ाना चाहिए, ब्रश करने के बाद भी अच्छे से पानी डालना चाहिए। पर वो बताने के बाद क्या है, उसकी आदत एक बार में ही पूरा कर लेता है। फिर वो चीज़ मतलब मैं मिस करती हूँ क्योंकि जब वो छोटा था ना, कई एक चीज़ें मैं उसको बताती थी, बेटे ऐसा मत कर तू बोलकर। मेरा क्या माइंड सेट रहता था, एक दो तीन महीने करेगा फिर बाद में बंद करेगा, लेकिन मेरे एक ही बार बोलने पर वो बंद कर देता था। तो इसलिए मैं है ना उसे ज़्यादा डांट के और कुछ ऐसा बोलती भी नहीं हूँ क्योंकि मेरा <laughs> क्या मातृत्व बोलते हैं ना, वो भी थोड़ा मुझे पालने का है क्योंकि ममता फिर ये हो जाती है ना, ऐसे लगता है बच्चे को मैंने तो चुप ही बोली, बच्चे ने तो बंद ही कर। देखिए साबुन का यूज़ होने के बाद साबुन का काता धो कर मैं ये domax यूज़ करती हूँ बाकी जगहों पर। domax अगर साबुन और domax मिक्स किया जाए ना तो चिकट चिकट ऑयली बनता है, तो इसलिए काता धोकर ही यूज़ करती हूँ। उधर का वॉश बेसिन, उधर की दीवारें सब धोकर फिर अब ये इधर का आ गई। इधर का आईना भी मैं साबुन से ही धोती हूँ क्योंकि Yusuf यहाँ ब्रश करता है ना तो पेस्ट के छींटे उड़ा देता है। फिर बाकी सारी ये दीवारें भी मैंने साफ़ कर दी। और ये मेरा Toilet, ये देखिए ये रूम फ्रेशनर खुद ब खुद ही फट जा। मेरे घर में कोमोड और इंडियन Toilet दोनों है। पहले मैं एसिड पानी में मिक्स करके पूरे तरफ फैला दूंगी, दस एक मिनट छोड़ दूंगी। उसके बाद आकर फिर से पानी डालकर पूरा, फिर domax डालकर उसको भी दस मिनट छोड़ दूंगी। उसके बाद नॉर्मल वाली क्लीनिंग चालू हो जाएगी रगड़ रगड़ कर ब्रश से। और ये मैं हमेशा ब्रश घुमाती भी हूँ, नहाने जाना है तो मतलब ऐसा लगता है कि चलो पहले Toilet में ब्रश घुमा। वैसे अगर थोड़ी सी एज बड़ी हो रही है, थोड़ा सा पाँव में दर्द, घुटनों में दर्द हो रहा है तो कोमोड ही यूज़ करना चाहिए क्योंकि इंडियन में वो तकलीफ़ बढ़ जाती है। पर हम लोगों को कैसा इंडियन ही यूज़ करने की आदत होती है ना, तो फिर हम थोड़ा सा कोमोड को अवॉइड करते हैं। ये देखिए रूम फ्रेशनर रात को नीचे गिर गया और फट गया, पूरा गर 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 घूम रहा था। कल परसों भी एक ऊपर का ऊपर ही फट गया था और पूरी घर भर कर स्मेल हो गई। वो सैंडल का था शायद, मतलब किस वजह से फट रहे हैं पता नहीं, शायद उनकी एज हो गई। क्योंकि ज़हीन था तो काफ़ी सारा सामान लगता था ना, मेरा बड़ा लड़का था तो। अभी Yusuf भी उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करता है और हम दोनों क्या यूज़ करेंगे, फिर वो वैसे ही रह कर ख़राब हो रहे हैं। चलिए Toilet भी क्लीन हो गया मेरा। मैंने Toilet बताया नहीं है, बस जितना दिखाया है धोते हुए उतना ही दिखाया है।
और ये देखिए, और यहाँ पर थोड़ा सा निरमा डालकर अच्छा खासा ब्रश कर रही हूँ। ब्रश करने के बाद पहले तो मैं ना ऐसे निरमा डालकर गिर भी जाती थी कई बार, लेकिन अब संभल कर करती हूँ, क्योंकि पहले उतना गिरने के बाद भी वहीं बैठकर थोड़ा सा रोती थी, दर्द होता था, ख़त्म हो जाता था। पर अब गिर गई तो पैर वगैरह टूट जाएगा, हाथ वगैरह टूट जाएगा, डर लगता है। ये हो गया पूरा क्लीन पानी डालकर दो तीन बकेट तो आराम से लग ही जाते हैं। और यहाँ पर शायद पानी लीक कर रहा है, इसलिए इधर का जगह काला काला दिख रहा है।
सुबह के आठ बजकर बीस मिनट हो रहे हैं। बाकी किचन तरफ का भी मैंने थोड़ा सा काम कर लिया था, Yusuf का टिफ़िन वगैरह दे दिया था। और अभी ये मैंने इस तरह से मैं bathroom की और Toilet की और ये वॉशिंग एरिया की deep cleaning करती हूँ। हफ्ते में दो बार वगैरह कर लेती हूँ। और ये वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं ये सारी चीज़ें यूज़ करती हूँ, आप क्या-क्या यूज़ करते हैं, कैसे वॉश करते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ये वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना खूब ख्याल रखें। Bye bye.